नमस्कार, मैं गणेश Martolia हूँ और रिटायर्ड आईपीएस अफसर हूँ। 2019 में मैं सेवानिवृत्त हो गया था। उसके बाद मैं ट्राइबल कमीशन में रहा कुछ दिन, तो इसमें और मैं वर्तमान में 2022 अक्टूबर से मैं UKSSSC का चेयरमैन हूँ और तब से कोशिश कर रहा हूँ कि इस कमीशन को जो पुरानी चीज़ें हैं उसको ठीक करूँ और लोगों का विश्वास पुनः अर्जित करूँ, ये मेरा प्रयास है।
तो इस वक्त हम लोग उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के हेडक्वार्टर्स में हैं और G S Martolia सर इस वक्त हमारे साथ में। सर, बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे इस पॉडकास्ट में।
नमस्कार।
जी, आ, सबसे पहले तो शुरुआत वहाँ से करना चाहूँगा जिस वक्त पे आपने ज्वाइन किया अध्यक्ष के तौर पे, वो बहुत ही चैलेंजिंग समय था विभाग के लिए। आप उसको कैसे देखते हैं? हालांकि आपका बैकग्राउंड खुद पुलिस का रहा हुआ है तो बहुत सारे चैलेंजेस लाइफ में आते रहते होंगे, कैसे आपने इसको देखा?
देखिए, वो समय वाकई अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को वाकई दिक्कत थी और एक ऐसा हो गया थी बड़ी अविश्वास की स्थिति है, चाहे वो पब्लिक में हो, यूथ में हो, बेरोज़गारों में हो, इवन गवर्नमेंट को। तो ऐसे समय में मैंने यहाँ ज्वाइन किया और स्थितियाँ इतनी अजीब सी स्थिति, इवन हमारा स्टाफ भी बड़ा परेशान सा था कि क्या करें, कौन जेल जाएगा, कौन नहीं जाएगा, किसकी इंक्वायरी होगी। तो काम के लिए वो जो भी काम करते थे उसको आराम से नहीं करते थे। उन्हें, उनके दिमाग में एक संशय था कि कोई फाइल उठाएंगे तो कोई दिक्कत हो सकती है। चुनौती थी मेरे लिए, मैंने चुनौती को स्वीकार किया और चुनौतियों को हमेशा स्वीकार करना भी चाहिए। देखिए, शांति काल में तो सभी काम कर सकते हैं, लेकिन चुनौती के टाइम काम करिए, वो मेरा मानना है। और पुलिस की नौकरी में रहते हुए मैंने हमेशा ही किया। केदारनाथ भी ऐसी स्थिति में गया जहां मैं लगभग डेढ़ दो साल लगातार जुड़ा रहा, चाहे वो डेड बॉडी के डिस्पोजल में हो या नए रूट का निर्माण हो जहाँ से आजकल चलता है उसमें।
ये आपदा के समय की बात कर रहे हैं आप।
आपदा के समय में तो चुनौतियाँ थी और हमने एक्सेप्ट किया, हम आए। मैंने सबसे पहले अपने स्टाफ को ब्रीफ किया कि भाई जो हो गया उसको छोड़िए, आगे बेहतर के लिए हम क्या कर सकते हैं उस पर विचार करें, उस पर मंथन किया करें। और मंथन किया हम लोगों ने और उनको मैंने इतना आश्वासन दिया कि हाँ, अगर आपने बदमाशी की होगी या आप इस चीज़ों में सम्मिलित होंगे तो फिर आपको मैं भी नहीं बचाऊंगा। हाँ, अगर आपने कोई गलती आपकी नहीं है तो आपको कोई बंद भी नहीं करेगा, ये भी मैं इंश्योर करूंगा। धीरे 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 लोगों को एक कॉन्फिडेंस स्टाफ में भी आया और फिर हमने अपनी पुरानी चीज़ों को धीरे धीरे ढूंढना शुरू किया और कुछ ट्रेनिंग भी हम लोगों ने लड़कों की कराई और कोशिश किया कि ये जो चीज़ें हमारे पास बारह एग्ज़ाम करीब थे जिन पर हमारे लिए बहुत बड़ी चुनौती थी, उस पर हम लोगों ने तीन चार महीने मंथन किया। उसके बाद दिसंबर में हमने तय किया कि तीन एग्ज़ाम हम लोग निरस्त करके री एग्ज़ाम कराएंगे और बाकी रिजल्ट निकल चुका था, उसका प्रोसेस आगे बढ़ाएंगे। आज हम उसी दिशा में हमने अपने तीनों री एग्ज़ाम कंप्लीट करा लिए हैं और हमने कोशिश की है कि 10 दिन के अंदर हम रिजल्ट बाहर भी, रिजल्ट भी निकालें। उस पर प्रयास भी करें, हम सफल भी हो रहे हैं। और जो आठ एग्ज़ाम हमारे रिजल्ट निकल चुके थे, लेकिन किन्हीं इन्हीं सब कारणों से नहीं होता, उस पर भी हम लोग काम कर रहे हैं। हमारा प्रयास जुलाई लास्ट तक जितने पुरानी पेंडेंसी थी हमारी, उसको हम ख़त्म करेंगे और जुलाई में नए सिरे से नई ऊर्जा के साथ, नए काम के साथ काम करेंगे, ये मेरा प्रयास है।
जी। जैसा कि मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग UKSSSC, इसको 2014 में मेरे ख्याल है एस्टेब्लिश किया गया। आप चौथे इसके अध्यक्ष हैं। उससे पहले कैसे ऑपरेट हो रहा था, क्योंकि राज्य 2000 में बन गया तो ये 14 वर्षों तक कैसे क्या चल रहा था?
देखिए, शुरू में क्या हर डिस्ट्रिक्ट में एक चयन समिति होती है हमारी, जो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट उसको हेड करते हैं, जो वो वो भर्ती कर सकते हैं, नियम उनके लिए भी है। पुलिस अपना भर्ती करती थी, उनका इंडिपेंडेंट था, पुलिस वाले खुद भर्ती करते हैं और बाकी डिपार्टमेंट में चयन समिति डी एम के अंडर होती है, वो करते हैं। उसके बाद उत्तराखंड बनने के बाद काफ़ी एग्ज़ाम, जैसे इवन पुलिस के भी हमारे हमने रैंकर एग्ज़ाम, जो हमारा टेक्निकल परिषद है यूपीटीआर के नाम से टेक्निकल बोर्ड हमारा एक है, वो करते थे। और जैसे पुलिस वालों ने कई बार एग्ज़ाम हम लोगों ने पंतनगर यूनिवर्सिटी ने हमारे किया, हमारे रुड़की यूनिवर्सिटी ने, आईआईटी रुड़की ने किया। हम लोग आउटसोर्स करते थे डिपार्टमेंट वाइज, लेकिन कंबाइंड एग्ज़ाम नहीं करते थे और यूपीटीआर भी कंबाइंड एग्ज़ाम नहीं करता था। तो 2014 के पहले ये था कि अपना अपने पर्टिकुलर एक डिपार्टमेंट का हम लोग अपने अध्याचन भेज दिया, जैसे पुलिस का भेज दिया, पुलिस का उन्होंने कर दिया, ऐसे सभी डिपार्टमेंट करते थे। अब उत्तराखंड जब 2014 में हमारा इस यूपी ट्रिपल एस सी का गठन हुआ, तो फिर सारे एग्ज़ाम की जिम्मेदारी अब हमारी हो गई। तो जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर था वो कमेटी भी, उनका भी काम हम लोग करते हैं और जितने डिपार्टमेंट के हैं वो सारे अध्याचन लेकर के जो एक तरह के पद हैं, एक समान पद हैं और एक स्केल के पद हैं, जिनका नेचर भी एक तरह का, तो उनको हम कंबाइन करके कई डिपार्टमेंटों का एग्जाम एक साथ करते हैं। तो 2014 के बाद फिर हम लोगों ने इस प्रोसेस में हम लोग आ गए।
जब हमने अपने लिसनर्स को बताया कि हम आपसे मिलने वाले हैं, आपसे बातचीत होने वाली है, तो क्योंकि UKSSSC इस दौरान जो है सबकी नज़रों में भी था, तो कई सारे सवाल हम तक पहुंचे हैं। मैं उनमें से कुछ सवाल लेना चाह रहा हूं। कुछ तो कॉमन सवाल थे, इसीलिए मैं नाम लेके नहीं एड्रेस कर रहा हूं। एक सवाल जो सबसे पहले आया था कि बीते दिनों राज्य के जो बेरोजगार हैं UKSSSC पर उनका विश्वास कहीं थोड़ा सा कम हुआ, तो उसे फिर से बहाल करने के लिए आपके द्वारा जो इनिशिएटिव्स डिपार्टमेंट के तौर पे या आपके इंडिविजुअल क्या इनिशिएटिव्स रहे?
देखिए, मैं बिल्कुल 2022 में जो घटना हुई उससे विश्वास बिल्कुल ख़त्म हुआ, मैं मानता हूँ मैं इस चीज़ को। देखिए, जिस बच्चे ने मेहनत किया, लगातार कोचिंग कर रहा है, घर से बाहर निकला है, ऐसा भी नहीं साहब बहुत हमारे पास पैसा हो, गरीब लोग हैं, अब नीचे पढ़ रहे हैं, एग्ज़ाम होता है, रिजल्ट निकलता है, रिजल्ट निकलने के बाद उसको लगता है कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, इस बीच पता लगता है कि साहब चीटिंग हो गई, बदमाशी हो गई और एग्ज़ाम निरस्त कर दिया हम लोगों ने। उन बच्चों की स्थिति कितना हार्डशिप होगा इसको आप समझिए, उनकी मनोवैज्ञानिक मनोस्थिति कितनी ख़राब हो गई होगी उसकी कल्पना आप और हम भी नहीं कर सकते हैं।
अब सवाल ये है कि उन पर कैसे विश्वास दोबारा हो। देखिए, विश्वास का एक ही कारण है, हम अपने एग्ज़ाम को बिल्कुल बिना किसी परेशानी के और बिल्कुल बिल्कुल शुचिता के साथ, जहाँ पर पारदर्शिता हो, जहाँ करप्शन का कोई चांस ना हो, उस लाइन पर हम लोग करेंगे। और देखिए, ईमानदारी बहुत अच्छी है, ईमानदारी दिखना भी चाहिए आपको कि जो आप कर रहे हैं काम, वो ईमानदारी आपको दिखनी भी चाहिए। हमने उसी लाइन पर काम किया। हमने शुरू में काम किया कि जो हमारे पास पेंडिंग एग्ज़ाम थे, उन सारे एग्ज़ाम को हम, मैंने मतलब खुद मैंने हर लड़के के रिजल्ट का एनालिसिस किया मैंने। ऐसा नहीं कि जल्दीबाजी ना, बिल्कुल जल्दीबाजी नहीं थी। और धीरे धीरे जहाँ जहाँ देखा कि कहीं समस्या नहीं थी, जो एलटी हमने निकालने की कोशिश हमने निकाला, व्यक्तिगत सहायक हमने निकाला, ये तो वो थे जो एग्ज़ाम हो चुके थे। अब हमारे पास सबसे बड़ा चैलेंज था कि जो सचिवालय रक्षक, बंद दरोगा और स्नातक स्तरीय, ये हमारे लिए वाकई चैलेंज थे। और इस ये, ये एग्ज़ाम हमारे लिए एक टेस्ट भी था। इस एग्ज़ाम में अगर कहीं बदमाशी होती, कोई दिक्कत होती, तो फिर हमारी साख जो थी उससे और नीचे जाती। मैंने ये कोशिश किया कि पहले तो हम लोगों ने अपने एक्सपर्ट्स को थोड़ा सा उनको सेंसिटाइज किया कि थोड़ा क्वेश्चन का लेवल बढ़ाएं और जो चैलेंज होते हैं वो कम हो, कोशिश करें। दूसरी महत्वपूर्ण चीज़ है कि हम कहाँ से प्रिंट कर रहे हैं, ये बड़ा सब्जेक्ट महत्वपूर्ण है, क्योंकि हमारा सबसे बड़ा एग्ज़ाम प्रिंटिंग प्रेस से ही लीक हुआ। वो कैसे करें, वहाँ कैसे गोपनीयता बने, उस पर भी हम लोगों ने काफ़ी काम किया। ये गोपनीय चीज़ें हैं जो सार्वजनिक नहीं की जा सकती, इसको हम लोग कर रहे हैं। तीसरी चीज़, मैंने चाहे वो सचिवालय रक्षा का बहुत छोटा सा एग्ज़ाम था, बहुत कम बच्चे थे, दस हज़ार के आसपास बच्चे थे, लेकिन मैंने प्रत्येक ज़िले में जा कर के एसएसपी डीएम से उनके साथ जॉइंट मीटिंग की मैंने, शिक्षा के लोगों के साथ, ट्रेजरी के साथ, उनको अपनी समस्या प्लस एग्ज़ाम को लेकर के कितने संवेदनशील होना चाहिए हम लोगों को, उसके लिए उनको मोटिवेट किया, उनसे बात की। सारे एग्ज़ाम मैंने कोई ज़िला नहीं छोड़ा, हर ज़िले में गया मैं, हर ज़िले से बात की। और बहुत अच्छी चीज़ है कि सारे डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, सारे एस एस पीज़ का बहुत अच्छा सहयोग भी मिला हमें उसका। इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट का बहुत सहयोग मिला हमें, हम लगातार उनके टच में रहते हैं। एस टी एफ का बहुत अच्छा सपोर्ट मिला मुझे, even director general of police, हमारे होम डिपार्टमेंट, हमारे कार्मिक, सभी डिपार्टमेंट से मैंने वन टू वन बात की। मैं चेयरमैन हो सकता, मैं कुछ नहीं करता, बैठा रहता, बाकी काम चलता रहता है, क्या दिक्कत है उसमें। लेकिन मैंने कहा ना, ये तीनों चैलेंज के साथ साथ हमें अपने स्टेट के बेरोज़गार बच्चों के को विश्वास भी जगाना है हमारे सिस्टम में। देखिए, अगर किसी भी कमीशन में अगर नकल हो गई या गलत तरह से भर्ती हो गई तो बहुत बड़ा एक चैलेंज, दिक्कत का प्रश्न है। जो आदमी भर्ती हो गया साठ साल तक नौकरी करेगा आपके यहाँ, और वो गलत तरीके से आएगा भर्ती तो गलत ही करेगा ना, ठीक नहीं कर सकता। तो मेरी कोशिश पहले ये थी कि जो भी लड़का भर्ती हो वो मेरिट पे हो, लड़का मेहनत करे और अपनी मेहनत से वो उसका उसका परिणाम मिले, ये मेरा प्रयास है। और तीन एग्ज़ाम मैंने कर लिया, जिसमें दो एग्ज़ाम का रिजल्ट मैंने सात दिन में निकाला था। इस वाले में लड़के ज़्यादा हैं, मेरी कोशिश है कि दस दिन में इसका भी मैं रिजल्ट निकाल दूंगा। और ताकि बच्चों को अब हम उनके ओ एम आर भी दिखाते हैं, आंसर की डालते हैं। मेरा बच्चों से मैं आज भी हर बार यही कहता हूँ, आप हम पर विश्वास करिए, मैं आप पर विश्वास करता हूँ, लेकिन आप अपनी मेहनत पर विश्वास करिए, आप शॉर्टकट मत करिए। देखिए, बाज़ार में पैसा लेके घूमने वाले बहुत हैं, खरीदार की कमी, खरीदार कमी कहने का मैं तुम्हें भर्ती कर दूंगा, कुछ भी कर लेगा, कहाँ से जाओगे। अभी इस बीच में आपने देखा होगा, एक, एक सूचना थी हमारे पास कि पाँच पाँच छः छः लाख रुपया ले लिया, वो एम आर में गड़बड़ करेगा, दो पेन रखवा लिए, ये सब चीज़ें आई। उसमें एक सरकारी गैर सर, सरकारी टाइप का आदमी था, उसमें हमने उनको पीछा किया, हम लोगों ने उनको हमने डिटेन किया, एस टी एफ ने डिटेन किया, इन्फॉर्मेशन हमने शेयर की, लेकिन वो दूसरे लाइन में था। उन्हें बच्चों को ठगा, पैसे लिए, उन्हें जुआ खेला, जो भी किया होगा वो उसका काम, लेकिन हमारा एग्जाम में डिस्टर्ब वो नहीं कर पाया। तो मेरी कोशिश ये है कि बच्चों को इतना विश्वास करना चाहिए कि मैं पूरा कमीशन बिल्कुल निष्पक्षता से, बड़ी ईमानदारी से अपना काम करेंगे। और मेरी पूरी कोशिश होगी कि जो बेस्ट प्रैक्टिसेस पूरे हिंदुस्तान में कमीशनों के हैं उसको मैं स्टडी करूं और उस पर अमल करूं। अभी मैं हरियाणा स्टडी करके आया हूं, चौदह तारीख को मैं लखनऊ कमीशन में भी जा रहा हूं और पुलिस भर्ती बोर्ड है वहाँ भी जा रहा हूँ। उनका सिस्टम भी मैं समझ के आ रहा हूँ, ताकि जो अच्छी चीज़ें हैं सब जगह है उसको हम लें और एक बढ़िया व्यवस्था करें, बढ़िया व्यवस्था और अच्छे से हमारा कमीशन भविष्य में लोग अच्छा करें, ये हमारा प्रयास है।
आज तो आप यहाँ पे अध्यक्ष के पद पे हैं। कई बार सरकारी डिपार्टमेंटों में ये होता है कि अगर कोई पोजीशन पे बैठा है, जब वो ऑर्डर जारी करता है तो कई लोग उसको नेगेटिव भी लेते हैं, ईगो पे भी लेते हैं। आपका जो पुराना पुलिस का काम था जब आप वहाँ थे, इन सारे प्रोसेसेस के दौरान वो पर्सनल रिलेशनशिप या वो कितना काम आई कि पुराने अच्छे संबंध थे तो उनको भले ही उत्तराखंड के नाम पे या राज्य को लेके थोड़ा सा इमोशनल तरीके से उनको टैकल करते हुए इंटेलिजेंस के लोगों को या बाकी डिपार्टमेंट के, वो कितना काम आया आपका?
देखिए, पुराना जो अनुभव है या पुराने जिस डिपार्टमेंट में हमने काम किया, जिन लोगों के साथ हमने काम किया, नेचुरली एक मतलब उनसे अटैचमेंट तो होता ही है। और हमें अगर कोई चीज़ उनसे कहेंगे कि हमारी ये मदद करो आप, तो वो निश्चित तो मना नहीं करेगा आपको। देखिए, मैंने चाहे डीजी साहब से मिला मैं, चाहे मैं होम सेक्रेटरी से मिला, ई सी एस सी एस से मिला, किसी अधिकारी से मैं मिला हूँ, मैं सबको पहचानता हूँ, सबके साथ नौकरी की है मैंने। तो जो चीज़ें बहुत मेहनत करके हो सकती थी, वो शायद पुराने संबंधों से और हमारे काम के हिसाब से जो हमारा पुराना हमने कोशिश की है काम करने की, उससे निश्चित तौर पर काव्या जी हमको फ़ायदा हुआ है। और किसी भी स्तर पर मुझे इन तीन एग्ज़ाम को कराने में कहीं डिफ़िकल्ट महसूस नहीं हुआ। एक चीज़ देखिए, अभी नौ तारीख के एग्ज़ाम को लेकर बड़ा संशय था कि कांवड़ है और ये है और हम हम भी चिंतित थे कि कांवड़ के मेले में दिक्कत हो सकती है। हम डीजी साहब से मिले और उनसे मैंने कहा साहब कांवड़ का मेला होगा, हरिद्वार तो नहीं कर पाएंगे, ऋषिकेश नहीं कर पाएंगे, बाकी स्टेट में और ज़िलों में क्या हमें आप मदद कर पाएंगे। तो एडीजी लॉ एंड ऑर्डर भी थे मुरुगेशन साहब, तो मीटिंग हुई, हमारी चर्चा हुई और उन्होंने कहा नहीं हम करा लेंगे। वो मेरे लिए इतना महत्वपूर्ण था क्योंकि देखिए वहाँ डेली लिटिगेशन हो रहा है। लास्ट दिन भी 18 लोग ने केस फाइल किया था इस एग्ज़ाम को निरस्त करो। मेरा पेपर आ गया, मेरे सेंटर तय हो गए, मेरा मूवमेंट शुरू हो गया, तो उतना ही हमें लिटिगेशन हमारे कोर्ट में भी था, वहाँ भी हमको करना था। एक बहुत अच्छा सपोर्ट मुझे शासन का और पुलिस का मिला। और इंटेलिजेंस वाला देखिए, मैं मतलब हमसे ज़्यादा प्रोएक्टिव है वो, मतलब हमसे जो इनके एसपी इंटेलिजेंस है, चाहे कुमाऊं में चाहे गढ़वाल में, चाहे एडीजी इंटेलिजेंस मिस्टर अंशुमन है, हमसे ज़्यादा एक्टिव हैं, प्रोएक्टिव हैं। जिन लोगों ने कोचिंग सेंटर को देख लिया, कोचिंग संचालकों को देख लिया, पुराने नकलचियों को देख लिया, उनका बैकग्राउंड देख लिया, तो एक इवन जहाँ सेंटर है उनको देख लिया। इन सब चीज़ों से पुराने संबंधों का, पुराने अनुभवों का निश्चित तौर पर फ़ायदा हुआ है और आगे भी होगा, ये मेरी उम्मीद है।
तो आजकल तो वैसे भी ओटीटी वगैरह का ज़माना है, तो आप वेब सीरीज वगैरह देखते हैं थोड़ा? वो कहते हैं ना आजकल अगर चोर को पकड़ना है तो उसके दिमाग से सोचना होता है, है?
हाँ बिल्कुल, बिल्कुल।
इन चीज़ों से फर्क पड़ता है थोड़ा सा माइंड वाइज?
देखिए ये तो है ही है। देखिए मैं देखिए पुलिस में रहा हूँ तो हमारे समय में नकल भी हुई, लोग पकड़े भी गए।
हम्म।
हमारे यहाँ सबसे बड़ा एक सब इंस्पेक्टर का कांड हुआ था 2002 में भर्ती में, उसमें भी हम लोगों ने देखा।
जी।
अब ये सारे अनुभव हमारे काम आते हैं, चाहे इन सिस्टम को ठीक करना हो, सिस्टम को कैसे चलाना है, ये सब पुराने अनुभव तो काम आएंगे ही। और मुझे बहुत ही बढ़िया तरीके से मेरे को पुराने अनुभव, पुराने साथियों का और डिपार्टमेंट का मुझे सहयोग मिलेगा। तो मैं इस अभी आयोग को, मेरी कोशिश है कि मैं अगस्त से इसको बढ़िया तरीके से और चलाऊं और जितना इसका पुराना जो जितने विवादित मामले थे उनका डिस्पोजल मैं इस जुलाई लास्ट तक कर दूंगा। फाइलों को बंद करके उनको रिकॉर्ड रूम में रहेंगे, वो वो चलन में नहीं रहेंगे, ये मेरा प्रयास है।
वाह। तो अगला सवाल ये आपकी तरफ आ रहा है कि आपके द्वारा विभिन्न विभागों में रिक्त पदों को भरने के लिए पूर्व में जारी की गई विज्ञप्ति जो पहले UKSSSC के स्तर से की जानी थी, आपसे हटाकर लोक सेवा आयोग हरिद्वार को जिम्मेदारी दी गई है। तो क्या आप उन पदों को पुनः UKSSSC के स्तर से भरे जाने के प्रयास करेंगे?
देखिए, उस जब पिछले बार विवाद हुआ था, <clears throat> नकल हुई थी और काफ़ी हमारे पास थे वो काम, अध्याचन हमारे पास था और वर्क था। और उस टाइम गवर्नमेंट ने एक निर्णय लिया कि एक्ट को चेंज अमेंड करके हमारे काम उनको सौंप दें, और सही डिसीजन था, मैं इसको मानता हूँ, बिल्कुल सही था। इसलिए कि नहीं तो वो सारी भर्तियाँ नहीं हो पाती, वो पेंडिंग बढ़ता रहता। हम लोग करते तो मेरे ख्याल से पिछले सितंबर अक्टूबर से जब से प्रॉब्लम हुई, अभी तक मैं समझता हूँ कि अगर हम इसको बहुत चैलेंज के तौर पर नहीं लेते तो आज भी हम कुछ करने की स्थिति में नहीं होते। लेकिन उस टाइम ज़रूरी था, वो हुआ और गया, बहुत अच्छा है, वो भर्तियाँ भी वहाँ हुई।
अब मैं, हम अपना पुराना काम निपटा चुके हैं, जो पेंडिंग है वो तीस तक निपटा देंगे। मेरी गवर्नमेंट को, मैंने गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट किया है कि एक्ट को अमेंड करके जो हमारा मैंडेट था, जो हमको करना है ट्रिपल एस सी को, वो पीएससी से हमको वापस कर दें, तो गवर्नमेंट उस पर डिसीजन लेगी। और कुछ मेरे पास अध्याचन हैं अभी भी जो उस परिधि से बाहर हैं, करीब 500-600 पदों का है, उस पर मैं काम कर रहा हूँ।
हम्म। अ, एक सवाल ये है कि राज्य का जो लोक सेवा आयोग है वो हर साल अपनी भर्ती का कैलेंडर जारी करता है, तो यूके ट्रिपल एस सी भी जो है भर्ती कैलेंडर जारी करता है, तो उस कैलेंडर के अनुसार जो परीक्षाएं हैं क्या वो संपन्न हो पाती हैं या आगे पीछे?
देखिए, कैलेंडर तो जारी करना ही चाहिए और नियम तो ये है कि अप्रैल में हम लोग गवर्नमेंट को भेजते हैं कि आपके यहाँ कितनी वैकेंसी है,
हम्म। हम्म।
गवर्नमेंट हमको भेजती है डिपार्टमेंट, ये गवर्नमेंट का काम।
जी। हम्म।
आपको जुलाई में अपनी वैकेंसी के हिसाब से हर साल हिसाब किताब करना चाहिए कि कितनी वैकेंसी कितनी भर्ती होनी है।
हम्म। हम्म।
अनफॉर्चुनेटली उसको नहीं कर पाते हम लोग कई बार, करना हमको हर साल चाहिए।
हम्म। हम्म।
उसके बाद हम लोग जब अप्रैल में आता है, फिर जुलाई में फिर अपना कैलेंडर जारी करते हैं।
हम्म।
कैलेंडर जारी करने के बाद एग्ज़ाम शेड्यूल से कई बार नहीं हो पाते।
हम्म।
देखिए, कभी-कभी एग्ज़ाम में बहुत टाइम लग जाता है, लेकिन अब क्योंकि हमारे पास तो काम है ही नहीं ना, वो तो अब पब्लिक सर्विस कमीशन को दे दिया है।
जी। हम्म।
जो हमारे पास थे पेंडिंग, इसका मैंने कैलेंडर जारी किया था, उस कैलेंडर के हिसाब से हमने अपनी चीज़ों को निपटा दिया है।
हम्म।
फर्दर जो हमारे पास काम आएगा उसका कैलेंडर जारी करेंगे और हमारी कोशिश होगी जिस कैलेंडर से जिस डेट के हिसाब से हम तय करेंगे उसके हिसाब से उसके एग्ज़ाम हो जाएं। हम किसी भी चीज़ को हम एक साल दो साल अटकाने के मूड में बिल्कुल नहीं है। जो आपके पास काम है आप और बैठिए, थोड़ी देर और बैठिए, उस काम को निपटा दीजिए। जितना पेंडिंग रखेंगे ना उतनी ही परेशानी आपको होगी।
हम्म।
एक एग्ज़ाम अगर लेट होगा तो सारे एग्ज़ाम लेट होंगे और जितने जितना उतने ही देखिए, अपने एग्ज़ाम का एग्ज़ाम हो गया, मैं दो साल तो उसका रिजल्ट नहीं निकाल रहा हूँ, आधे संशय तो दिमाग लो ही गया, वैसे दो साल से कर क्या रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो कोशिश ये होनी चाहिए कि एग्ज़ाम हो, दस पंद्रह दिन उसका, दस पंद्रह दिन में उसका रिजल्ट निकल के बाहर हो, उसके बाद उसका डीवी हो, डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई जो भी करना हो करके, मैं समझता हूँ एग्ज़ाम होने के एक डेढ़ दो महीने के अंदर उसका रिकमेंडेशन कंसर्निंग डिपार्टमेंट को चला जाना चाहिए और यही कोशिश हम आगे करेंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। अ, ये सवाल आया है कि राज्य के विभिन्न विभागों के जो रिक्त पद होते हैं वो भरे जाने के लिए आपके पास विभागों से अधियाचन, जो कि रिक्त पदों को भरे जाने हेतु अनुरोध किए जाने की मांग को जो अधियाचन बोलते हैं, एक सिंपल लैंग्वेज में आप लोगों को बता रहा हूँ, अ, क्या वो टाइमली आपके पास आ जाते हैं? कई बार हो सकता है वहीं से डिले हुआ और उसके बाद में यहाँ से अगर वो थोड़ा सा टाइम लग गया, नॉर्मली आ जाते हैं वो सभी डिपार्टमेंट्स?
नियम यह है कि हर साल जुलाई में हर डिपार्टमेंट को अपनी वैकेंसी को हिसाब जोड़ना, कैलकुलेट करना, हर साल, हर जुलाई उसे ही पता लगता है कि मेरे यहाँ कितनी वैकेंसी हुई।
हम्म। अच्छा, जुलाई में होता है ये। हम्म। हम्म।
नियम के अनुसार हर साल भर्ती होनी चाहिए।
हम्म।
देखिए, हर साल अगर भर्ती होगी तो प्रॉब्लम नहीं होगी। आप
हम्म। लेकिन यहाँ तो काफी समय लग जाता है।
यह होता है कि आप पहले तो अपना हिसाब नहीं जोड़ते हैं कि मेरे यहाँ कितनी वैकेंसी, हर साल कैलकुलेट करो ना उसको आप।
हम्म।
अब आप जैसे अभी, अब जैसे आजकल एक माहौल बनेगा कुछ दिनों बाद कि भर्ती करो भर्ती करो, फिर मीटिंग होंगी, फिर लोग अध्याचन ढूंढेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
आजकल चल रहा है कि कहाँ कितनी वैकेंसी। जनरली अप्रैल में सारे कमीशन चिट्ठी जारी करता है डिपार्टमेंट को कि भाई आपके यहाँ कितनी वैकेंसी है, तो उसके हिसाब से फिर वो प्रोसेस शुरू हो जाना चाहिए हर साल। मैं कोशिश करूँगा कि हम जो हमारे रूल रेगुलेशन है उसके हिसाब से ही करस्पॉन्डेंस हो, उसके हिसाब से अध्याचन आए, उसके हिसाब से एग्ज़ाम हो। वो प्रयास हमको करना चाहिए। जितना काम पेंडिंग रखोगे ना वो फिर नहीं हो पाएगा, फिर सालों तक एग्ज़ाम नहीं हो पाएंगे, फिर उसका कोई फ़ायदा नहीं है।
हम्म। हम्म। तो ये जो डिपार्टमेंट्स की भर्ती की जिम्मेदारी UKSSSC की है, लेकिन कई बार देखा जाता है कि आपके खुद के डिपार्टमेंट में जो है भर्तियां नहीं हो पाती या रिक्त पद रहते हैं, तो अब अपने भी भरने फिर उनके भी भरने।
हाँ, वही मैं वही मैं मैं ही कह रहा हूँ।
जी।
देखिए अभी हमारे यहाँ भी पद खाली है। देखिए हमारे यहाँ जब 2014 में बना तो हमारे पद सैंक्शन किए गवर्नमेंट ने और हम भर्ती नहीं कर पाए।
हाँ।
तो तीन साल तक अगर हम उस पद को नहीं भरते हैं, उसकी निरंतरता नहीं बनी रहती है, तो पोस्ट खत्म हो जाती है।
अच्छा।
तो जब हम लोगों ने अपना भेजा नया स्ट्रक्चर कि हमारा पद बढ़ाइए, तो उन्होंने कहा पद बढ़ाने के बाद छोड़िए, पहले जो था उसको बचाइए, जो आपके तीन साल तक आपने भर्ती नहीं की वो ख़त्म हो गई आपकी। <laughs> उसको रखने के लिए एक मेहनत और करनी पड़ी। तो कोई भी भर्ती होती है, नया स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर आता है तो आपको तीन साल में भर्ती करनी होती है। हमने अभी तक जब से भर्ती हुई मेरे ख्याल में पाँच अच्छे लड़के भर्ती किए हैं। इस वाले भर्ती में हमारे कुछ हैं, क्योंकि हमारे एग्जाम भी उन्हीं कंबाइंड एग्जाम हो ना, अलग अलग नहीं कर, अलग अलग करेंगे तो बहुत लंबा हो जाता है। तो कोशिश थी करें, हमने अपने दफ्तर के लिए भी भर्ती करनी चाहिए, हम लोग कोशिश करेंगे उसको।
तो पीछे चीज़ें जैसी हुई हैं वैसी ना हो, उन चीज़ों के लिए आपकी तरफ से क्या डूज एंड डोंट्स की, मतलब एक होता है ना कि जब एक बार दाग लग गया है तो कि भाई ये दोबारा ना हो, एक्स्ट्रा एक प्रिकॉशन की ज़रूरत पड़ती, तो वो आप क्या कर रहे हैं?
उसका देखिए सबसे पहले तो मोटिवेशन है जो हमारे कर्मचारी हैं, जिनको देखना है, परीक्षा वाला जो हमारा सेक्शन है वो।
हम्म।
दूसरी चीज़ है जो हमारे एक्सपर्ट्स हैं, पेपर सेटर हैं, मॉडरेटर हैं, उनकी सत्यनिष्ठा कितनी अच्छी है और किस लेवल पर है।
हम्म। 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 हम्म।
देखिए कई बार देखो अभी दो तीन दिन पहले एक न्यूज़ आ रहा था कि वो कोई टेक्नीशियन की भर्ती थी तो पैंसठ क्वेश्चन किसी के कोचिंग सेंटर के आ गए, सेम क्वेश्चन हो सकता है वो किसी कोचिंग सेंटर में पढ़ाते हों जिन वो हमारे पेपर सेटर भी हों, पॉसिबिलिटीज़ है।
हम्म।
दूसरा क्या हो गया कि अगर आप अपने एक्सपर्ट जो पेपर बना रहे हैं आपका, एक तो होता है कि मैं मेहनत करें, एक होता है मैंने नेट से उठा लिया, लाखों क्वेश्चन पड़े हैं नेट में, उसको एज it is मैंने यहाँ छाप दी, नेट में खूब क्वेश्चन मिलेंगे आपको, तो उसकी भाषा में कोई फ़र्क नहीं होगा। तो हमने पहली कोशिश तो ये कि हम कोई भी पेपर बाहर नहीं भेजेंगे बनाने के लिए, वो यहीं आएँगे, कमीशन बैठेंगे, यहीं बनाएँगे। फिर एक लेवल क्वेश्चन पेपर बनाया, फिर एक मॉडरेटर होगा, उसके बाद नेक्स्ट एक स्टेप और होगा। वहाँ जैसे बीस थे तो वहाँ पे पाँच छः होंगे, फिर तीसरा भी जा रहे हैं हम स्टेप पे, फिर एक मॉडरेटर और। तो कोशिश ये होगी कि हमारी कि उन क्वेश्चनों को भी शायद उनको भी नहीं पता होगा क्या होगा। कभी-कभी ऐसा भी पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं कि कोई ऐसा एक्सपर्ट हमारे पास हो जो कोचिंग सेंटर में भी पढ़ाते हों, कोचिंग में टीचर भी तो पढ़ाते हैं, हो सकता है, हो सकता है उसमें कभी कोई गड़बड़ कर दे। यहाँ हमारे यहाँ ऐसे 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 जैसे अभी ये जो अभी हुआ है आपके एग्ज़ाम में, इनके टेक्निकल कुछ था ना, इनका भी हेल्थ का भी, उनके यहाँ प्रॉब्लम हुई।
जी।
एक एग्ज़ाम में हमारे यहाँ प्रॉब्लम हुई रुड़की सेंटर से, उन्होंने कहा साहब पैंसठ क्वेश्चन वही आ गए जो कोचिंग सेंटर ने लास्ट में वो जो देते हैं ना गैस पेपर टाइप, वो आ गए, तो फिर डाउट होता है। तो हमारी कोशिश ये है कि एक्सपर्ट के बाद मॉडरेटर, सेकंड थर्ड पर जाएँ। दूसरा जो प्रेस हो हमारी, जहाँ प्रिंटिंग प्रेस हो, हम लोग अब कोशिश कर रहे हैं कि तीन या चार सेट पेपर के छापे, खर्चा बढ़ेगा लेकिन बदमाशी के चांसेस कम हो जाएंगे, ये हमारी कोशिश है।
हम्म। तो आगे आने वाले कौन से एग्जाम इस बीच हैं जो आपको लग रहा है कि ये कंडक्ट किए जा सकते हैं?
देखिए आज
कैलेंडर वैसे तो जुलाई में भी आप कह ही रहे हैं विभाग आपको देंगे तो फिर
नहीं, अभी आज के हिसाब से आप देखोगे तो मेरे पास जो यहाँ पर पड़ा हुआ है पाँच सौ साठ अस्सी के पास अलग अलग डिपार्टमेंट, जिसमें नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ माउंटेनियरिंग के भी हैं, कई लोगों के जाचन आए हैं, उनको हम जरा पढ़ेंगे। इसमें फ्रेश एग्जाम के बारे में जब तक वो एक्ट अमेंडमेंट नहीं होगा हम उसको टच नहीं कर सकते। आज के डेट में मेरे पास कोई एग्जाम पेंडिंग नहीं है। मैं अगस्त से फिर वो जो पाँच सौ पर काम करूँगा, अगर उस एक्ट के बाहर उसको करने में हम कर सकते हैं तो मैं उसको चला करके मेरी कोशिश होगी अक्टूबर तक एग्जाम निपटा दें।
हम्म।
और कोशिश होगी जितने भी इसके बाद अगर एक्ट अमेंडमेंट होता है हमारे पास होता है तो हम उसको चैलेंज के तौर पर और एक समय के हिसाब से चरणबद्ध तरीके से टाइम से उनको निस्तारण करें, ये मेरा कोशिश होगी, उसी की तैयारी हम कर रहे हैं।
जब आप पुलिस से सेवानिवृत्त हुए, जैसे कहते हैं कि एक फौजी कभी रिटायर नहीं होता, वैसे ही आपके लिए हम कह सकते हैं, क्योंकि हमने आपको देखा रिटायरमेंट के बाद भी और स्पेशली कोविड के दौरान आपने जा जाके टेंट्स लगा के दवाइयों को लेके बाकी सारी चीज़ों को लेके बहुत काम किया। इस बीच क्या वो सारी चीज़ें हो पा रही हैं, क्योंकि अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जिम्मेदारी आपके हाथ आ गई है?
नहीं, वो छूट गया है, उसमें मैं उतना सोशल हो भी नहीं सकता हूँ।
हम्म।
जॉब के हिसाब से, जिस हिसाब से मेरा जॉब का नेचर है, मैं बहुत लोगों से नहीं मिल सकता। जो पब्लिक लाइफ मेरी काफ़ी वैसे हो गई है।
हम्म।
अदरवाइज मैं जो पहले मैं लगातार पहाड़ों में रहता, आज जैसे अभी बरसात हो रही थी, अगर मैं वहाँ होता तो मैं कहीं पहाड़ में होता। मैंने दो काम वहाँ, मैंने एक तो किया था कि लोग वहाँ जैसे आजकल भांग बहुत हो रही पहाड़ों में, गाँव में हमारे उन्हें दो मारे ऐसे बीड़ी पी या, वो भी मैंने नोटिस किया। तो मैंने वहाँ साठ स्कूलों में मैंने वॉलीबॉल मैच भी कराए थे ताकि नशे से दूर रहें लोग। देखिए पहाड़ों में नशे पर बहुत काम करने का बहुत स्कोप है और उसमें मैंने बहुत काम किया और लोगों से मिला, लोगों से, लोगों की समस्याएं भी दूर की। मैंने लोगों को ट्रेनिंग भी कराया, ऑनलाइन क्लासेस पढ़ाए, फिजिकल ट्रेनिंग कराया मैंने पुलिस और अग्निवीरों के लिए। हल्द्वानी कैंप लगाया मैंने, चौकोड़ी में लगाया, हल्द्वानी में और इधर कपकोट में लगाया मैंने। और अभी हम लोग एक ड्राइवर का आईटीबीपी में हो रहा है अभी भर्ती, अगर वो लड़के कुछ इंटरेस्टेड होंगे तो हमारे बड़े वाले भाई साहब हैं, वो इस फील्ड के हैं, आईटीबीपी से रिटायर हैं वो भी अफसर ये हैं। तो अगर वो लड़के मिलेंगे हमें अगर कुछ लोग, तो हम उनकी ट्रेनिंग कराने के मूड में हैं कि उनको ज़रा रिटर्न बढ़ा दें और थोड़ा उनको ड्राइविंग सिखा दें कि आईटीबीपी का ट्रेंड क्या है। वो बड़े वाले भाई साहब करेंगे हमारे।
हम्म। हम्म।
उसके अलावा मैं पर्सनली इन कामों से बहुत दूर हो गया हूँ मैं अब, और कोशिश करता हूँ बीच में जब भी मौका मिले मैं जाऊँ और सब लोगों को सुनूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा मैं ओपन नहीं हो सकता, वो मेरी थोड़ी प्रॉब्लम हो गई।
<laughs> अब एजेंट वाले उसमें सीक्रेट मिशन पे आप हैं तो
अब उसमें देखिए ना, मैं यहाँ हूँ तो लोग सोचते हैं कि यार चेयरमैन साहब हो सकता है मेरे को भर्ती कर दें, उनको लगता है कि साहब ये हैं वहाँ तो कुछ भी कर सकते हैं, वो स्थितियाँ नहीं है।
हाँ। हाँ।
लेकिन लोग तो इतना कहते हैं साहब कर देंगे साहब, हमारी बड़ा गरीब है साहब, उनके लिए उनके लिए साहब ये कर सकते हैं, मैं समझता हूँ वो नहीं कर सकता हूँ मैं।
हाँ।
तो उस तरह की थोड़े रिलेशन हमारे अब पब्लिक के भी जिनके मिलते थे उनसे हमारे हो गए।
तो अब मतलब अब नाराजगियां ज़्यादा होने लगी होंगी।
नेचुरली अगर वो हमारी परेशानी समझे तो नाराज़गी नहीं होगी, लेकिन उनको लगेगा साहब वहाँ का तो दिमाग ख़राब हो गया, ऐसा भी बोल सकते हैं। लेकिन वो हमारे जॉब नेचर के हिसाब से उतना ओपन नहीं हो सकते हैं, उतने लोगों से मिल नहीं सकते।
हम्म।
मैं फिर भी कोशिश कभी मैं गया था, अभी जो हमारा एक गैल पातल होता है एक हम लोगों को पाँच तारीख को, तो मैं उसी बीच इस एग्ज़ाम की ड्यूटी में से निकल करके मैंने उसको अटेंड किया था।
जी हाँ, महोत्सव होता है बिल्कुल।
मैंने काफ़ी लोगों से मिला, मैं लोगों से मिला था, लोगों से दुख दुख से उनसे बात की मैंने, उनकी परेशानियों को सुनता भी हूँ मैं, और जहाँ तक वो मदद करने की कोशिश कर रहा हूँ मैं।
हम्म। हम्म।
एक और कह जी मैं कोशिश कर रहा हूँ इसमें मैं लोगों को भी, अभी हम लोग के यहाँ भी जैसे हमारे एग्ज़ाम कंट्रोलर हैं, काफ़ी इस एकेडमिक है वो लड़का हिमांशु। पहाड़ों में एजुकेशन तो अपनी जगह हो गई, स्कूल में क्या पढ़ा रहे हो अपनी जगह हो गई, लेकिन वहाँ पे जो कंपटीशन रिलेटेड बुक्स अवेलेबल नहीं है। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो हम लोगों का ग्रुप है वो हम जोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, और कोशिश ये हमारी है कि हम हर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पे एक छोटी सी लाइब्रेरी बनाएं, किसी से कमरा ले लें, किराए पर दे दें, चाहे फ्री दे दे कोई भी, और उसमें हम महत्वपूर्ण बुक्स जो आपको कंपटीशन में मदद करेगा उसका एक संग्रह बनाने का हमारा विचार है। लड़के वहाँ पढ़ें और मुझे उम्मीद है कि हम उसमें सफल होंगे। मैं कोशिश कर रहा हूँ उसके
बहुत सारा यूथ इस वक्त जो आपको देख रहा होगा और ओहो रेडियो के माध्यम से सुनेगा, आपकी तरफ से एक मैसेज उनके लिए क्या रहेगा आने वाली तैयारियों को लेके? गवर्नमेंट जॉब, कई बार आदमी ये सोचता है कि बस नौकरी लग जाए, और कई बार वाकई में एक सेवा की भावना होती है कि हम जाएंगे, कंट्रीब्यूट करेंगे, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब का जो मेरे को लगता है एक प्राइमरी एस्पेक्ट ये है कि सोसाइटी में कंट्रीब्यूट करने का एक बहुत अच्छा माध्यम है वो। हो सकता है प्राइवेट वाला अपने टारगेट और कई चीज़ों में फंस जाए नौकरियों में ट्रांसफ़र की वजह से, और अपने ही राज्य में गवर्नमेंट जॉब हो, किसी भी विभाग में हो, तो बहुत अच्छी चीज़ है। क्या आप कहना चाहेंगे उसको?
देखिए, जो भर्ती हो गई जाए ना, देखिए सरकारी आदमी, आप देखिए प्राइवेट जॉब में देखिए, अगर कोई IT take expert है तो IT के अलावा दूसरी बात नहीं करेगा वो, जीरो है वो उसके अलावा।
हम्म। हम्म।
फिजिक्स का एक्सपर्ट है तो केमिस्ट्री की बात नहीं करेगा, हिस्ट्री की बात है तो जियोलॉजी जियोग्राफी की बात नहीं करेगा। लेकिन सरकारी आदमी, अगर आप भर्ती हो गए सरकारी जॉब में, तो वो कुछ भी कर सकता है और उम्मीद भी करती है गवर्नमेंट उनसे कि आप हर काम करने में सफल हैं। जैसे आज बाढ़ आई तो हर आदमी हमसे ये चाहता है, पुलिस से चाहता है, प्रशासन से चाहता है कि साहब उस बाढ़ में डूब कोई गिरा तो मैं जाऊँ और उसको निकालूँ।
हम्म। हम्म।
उस एक्सपेक्टेशन इतनी है हमसे, और हमारा आदमी करता भी है। कल सूखा पड़ेगा या कोई और चीज़ हो जाए तो हमें जो लड़के नवा नए भर्ती हो रहे हैं उन्हें इस उद्देश्य के साथ जाना चाहिए कि ये उनका अपना स्टेट है। जितना वो अच्छा काम करेंगे, जितना अच्छा डिलीवरी उनकी होगी पब्लिक के लिए, उतना ही पब्लिक का भला होगा, स्टेट का विकास होगा और गवर्नमेंट की जो अच्छी योजनाएं हैं उसको धरती धरातल पर लाने में बहुत बड़ा सहयोग होगा। बस केवल आवश्यकता इसकी है कि आप केवल अपने प्रति नहीं, आप नौकरी में आए हैं, गवर्नमेंट ने आपको जॉब दिया है, इस सरकार के प्रति, यहाँ के उत्तराखंड के लोगों के प्रति आपकी जबर जवाबदेही है, जिसको आप समझें और उसको करिए।
थैंक यू हमारे साथ बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरह आप अच्छे इनिशिएटिव लेते रहिए और ये जो निराशा का भाव थोड़ा सा बीच में लोगों के मन में था वो पॉजिटिविटी में तब्दील हो, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। Thank you so much.
धन्यवाद।
जी।